बिग बोस सीजन 13 सुग्रवार के एपसोड में एक बड़ा उलट फिर देखनों को मिला है। बिग बोस ने सभी सदस्यों को लीविंग एरिया में बठा कर कहा गया था। सभी घरवालों को घर के किनी दो लोग के नाम लेने थे। जिनका योगदान घर में सबसे कम घरवालों को तब यह पता नहीं था कि इनी दोनों में से किसी एक का सफर खत्म होने वाला है। जायतर घरवालों ने खेसारी लाल और रस्मी दिसाई का नाम लिया। जबकि इन दोनों के अलावा इस हपते घर से बेघर होने वाले सद्धार्थ सुकला देव, देवलीला भट्टाचारिय और आर्ति सिंग का नाम भी सामिर था। जायतर घरवोट खेसारी लाल के विपक्ष में पड़े इस पूरी परकिरिया के बाद बिग बॉस में एक बड़ा खुलासा किया गया कि उन्होंने बताया कि यह एक सर्प्राइज अलिम लेशन था। जिसे सुनकर सभी घरवाले चोग गए इसके बाद खेसारी लाल को तुर को थी भावुक नजर आये। आज विकेंड के चार में आप सल्मान खान के साथ देख पाएंगे कि घरवालों की कलास लगाएंगे। सिधार सुकला और असिम रियाज पर सल्मान भड़क जाएंगे। यह भी एक नजारा देखने को मिलेगा। आज के एपिसोड में वही इ इमान सुख खुराना के बीच जंग होगी। देखिए परी रिपोट। से एक आप समाजी कारे करता होते हैं ना तो बिहार के लिए आप क्या काना चाहेंगे बिहार के लिए। देखिए बेग बास 13 जो चल रहा है। एक्शली बिहार वो राज है जहां से आजादी की लड़ाय लड़ेगे। बिहारी एक ऐसा राज है जहां से आईएस और आईपियस सबसे जादा देश में अपनी शेवाय दे रहे हैं। बहुत सारे कलाकार भी सत्रोगें सिना आशो कुमारी भी बिहार के ही है। लेकिन कहीं ने कहीं हमें लगता है कि बिहारी के साथ नाइंसाफी होती रही है और बिक बास में पेशनों को सामने मिला। लेकिन कहीं कहीं लगता है कि मैनेज किया आता है एलक्रोनिक सिस्टम है और अपने आदमी को बचाया गया और जो बिहारी थे जो सत्यादे पॉपलर थे भी बहुत में उनको निकाल देया गया। हमको लगता है कि पार्द सिता जो होती है ट्रांस्परेंसी नहीं है और जिसके वेज़े से आज कहीं को लगता है लगातार इनके लिए कहीं लोगों कलाकारों ने भी जो है बोटिंग के लिए अपील की थी और जिहार के लोग बहुत उच्छा के साथ किशारी झाल झाल